Hello friends, welcome to Kuheli Ki Duniya. आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ और आज है मंडे और मंडे को फिर से लेकर चली आई हूँ एक motivational story. और आज की motivational story का नाम है, क्या safalta aapse peeche bhagti hai? तो चलिए सुनते हैं आज की कहानी। ये कहानी है आकाश और यश की। आकाश और यश दोनों सेम स्कूल में पढ़ते थे, एक ही क्लास में पढ़ते थे दोनों। आकाश जो था पढ़ने में बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा था। हर टेस्ट में उसका जो था हाईएस्ट मार्क्स आता था। लेकिन यश कभी अच्छा करता तो कभी बुरा करता। एक बार क्लास एट के साइंस टेस्ट में वो फेल कर गया। अब वो फेल कर गया तो उसे तो खुद बहुत बुरा लगा ही, लेकिन आकाश जो है उसके पीछे पड़ गया। हर समय उसे ताना देते रहता कि तुम तो पढ़ाई ठीक से करते ही नहीं हो, देखो तुम फेल कर गए हो, तुम फेल कर गए हो। हर समय इस तरह से उसे ताना देते रहता। लेकिन यश आकाश के सारे शब्दों को हजम कर जाता, वो कुछ भी नहीं बोलता, अंदर ही अंदर बहुत दुखी हो जाता। ऐसे करते करते दिन बीत गए और आकाश और यश जो है दोनों क्लास टेन पास करके उस स्कूल को छोड़कर दो अलग स्कूल में एडमिशन ले लिए। देखते देखते दिन गुजर गए। अब आकाश जो है एक बहुत नामी दामी इंजीनियरिंग कॉलेज से बीटेक करके एक बहुत बड़े मल्टीनेशनल कंपनी में उसको जॉब मिल गया। अब वो तो बहुत खुश हो गया, उसे एक अच्छा सा जॉब मिल गया है। और ऐसे करते करते दिन गुजरते गए। और जिस कंपनी में वो काम करता था वो एक मल्टीनेशनल कंपनी था, उसके मतलब बहुत जगह वो कंपनी था, मतलब बहुत कंट्रीज़ में था, अमेरिका में उसका हेड ऑफिस था। अब एक बार आकाश को पता चला कि अमेरिका से मैनेजिंग डायरेक्टर आने वाला है और शुक्रवार को मीटिंग होने वाला है। तो आकाश तो एकदम सूटेड बूटेड होकर मीटिंग के लिए रेडी हो गया फ्राइडे को, और शुक्रवार को दस बजे मीटिंग था, तो आकाश एकदम पंद्रह मिनट पहले ही मीटिंग रूम में पहुंच गया। मीटिंग रूम में वो जैसे ही पहुंचा वो आश्चर्यचकित हो गया। मैनेजिंग डायरेक्टर तो यहाँ कौन बैठा था, ये तो यश है।
उसे देखकर आकाश बोला कि अरे यश, तुम और मैनेजिंग डायरेक्टर? यश मुस्कुराते हुए बोला कि हाँ। तो आकाश बोला, तुम तो बहुत ही आगे बढ़ गए हो मेरे दोस्त। तो यश बोला, हाँ, हर कटु वचनों को पीछे छोड़कर मैं आगे बढ़ गया। कटु वचन जब मुझे बहुत हर्ट करते थे अंदर से, उसे मैंने चैलेंज के रूप में ले लिया और मैंने बहुत मेहनत की और इसलिए आज मैं इस जगह पर बैठा हूँ। आकाश ने बोला, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ मेरे दोस्त, आज मुझे एहसास हो रहा है कि मैंने बहुत बड़ी गलती की थी, लेकिन उस समय मैं खुद भी छोटा था और इतनी समझ नहीं थी मुझमें। मैं हर समय अच्छा रिजल्ट करता था, इसके लिए मेरे अंदर जो है अहंकार भरा हुआ था और इसके लिए उस समय मैंने तुम्हें बहुत ताना दी। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, दिल से शर्मिंदा हूँ और मैं माफ़ी माँगता हूँ। तो यश ने बोला, कोई बात नहीं, मैंने तो इसे चैलेंज के रूप में ले लिया और मैं आगे बढ़ गया, लेकिन आकाश फिर कभी और किसी के साथ ऐसा मत करना, क्योंकि हर कोई मेरे जैसा इसे चैलेंज के रूप में नहीं लेगा। अंदर से लोग टूट जाएँगे और वो आगे बढ़ने से भी घबराएँगे। तो आगे से कभी भी ऐसा मत करना। आकाश ने यश को प्रतिज्ञा की कि हाँ मेरे दोस्त, आज मुझे समझ में आ गई है, अब मैं आगे से कभी ऐसा नहीं करूँगा। तो भाइयों और बहनों, लेडीज एंड जेंटलमैन, आज की कहानी से आपने क्या सीखा? आज की कहानी से हमने ये सीखा कि कभी-कभी क्यों सफलता हमें छोड़कर चली जाती है। कभी-कभी किसी कठोर परिस्थिति में हम टूट जाते हैं और यश के जैसा फाइट नहीं करते। यश ने जैसे उस सिचुएशन को एक चैलेंज के रूप में लिया था और वो आगे बढ़ता गया अपनी मेहनत से। लेकिन हम जो है छोटे सिचुएशंस में टूट जाते हैं और वहीं हमें लगता है कि हमसे कुछ नहीं होगा और हम मेहनत करना भी छोड़ देते हैं। कभी-कभी हम कभी-कभी इतना सोचने लगते हैं एक घटना को लेकर कि हम उसको अगर पीछे छोड़ दे तो हम बहुत आगे निकल सकते हैं, ये भूल जाते हैं और इसी तरह सफलता जो है हमसे पीछे हट जाती है। तो भाइयों और बहनों, लेडीज एंड जेंटलमैन, आज से प्रतिज्ञा कीजिए, चाहे कुछ भी हो जाए उसे हम पीछे फेंक देंगे और हम आगे की ओर बढ़ते जाएँगे।
तो आज की कहानी आपको कैसी लगी बताना मत भूलिएगा। एक लाइक और शेयर तो बनता है, और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन दबा दीजिए ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं वो इमीडिएटली आपके पास पहुंच जाए। And thanks for watching my video.